हेलो स्टूडेंट्स, एक बार फिर से आपका स्वागत है आपके YouTube channel India old age में। देखिए छात्रों, यहाँ पर हम प्राचीन भारतीय इतिहास के जो साहित्यिक स्रोत हैं उनके बारे में पढ़ेंगे। तो मैं सबसे पहले तो आपको यहाँ पर इतिहास का अर्थ बताऊंगी। इतिहास क्या होता है, इतिहास की क्या परिभाषा है, ये सब हमने पहले वाले वीडियो में पढ़ा है। फिर भी यहाँ पर एक बार और यहाँ पर हम लोग समझ लेते हैं कि इतिहास का अर्थ क्या है। तो इतिहास का अर्थ है ऐसा ही निश्चित रूप से था, अर्थात हम कह सकते हैं कि जो घटनाएं अतीत काल में निश्चित रूप से घटी हैं वही क्या है, इतिहास है। ठीक है। अब देखिए, इतिहास को जानने के लिए जो स्रोत है उनको तीन भागों में बांटा गया है। तो इतिहास को जानने के लिए जो स्रोत है उनके बारे में भी हमने पहले पढ़ा है। वो कौन कौन से स्रोत हैं? साहित्यिक स्रोत, पुरातात्विक स्रोत और विदेशी यात्रियों का वृत्तांत। तो हम इन तीन टाइप के जो स्रोत हैं इनके बारे में अलग अलग वीडियो में अलग अलग जानकारी प्राप्त करेंगे। अब इस वीडियो में हम सबसे पहला जो भारतीय इतिहास है उसकी जानकारी का स्रोत है साहित्यिक स्रोत, उसके बारे में पढ़ेंगे। तो पढ़ते हैं साहित्यिक स्रोत। तो जो साहित्यिक स्रोत हैं वो दो भागों में बांटे गए हैं। अब ये दो भाग कौन कौन से थे? धार्मिक साहित्य और लौकिक साहित्य। तो प्राचीन भारतीय इतिहास की जानकारी प्राप्त करने के लिए जो साहित्यिक स्रोत है उनको दो भागों में बांटा गया है। वो दो भाग हैं धार्मिक साहित्य और लौकिक साहित्य। और जो धार्मिक साहित्य है इसको भी दो भागों में बांटा गया है। वो कौन से दो भाग हैं? ब्राह्मण साहित्य और ब्राह्मणेतर साहित्य। तो सबसे पहले हम पढ़ते हैं धार्मिक साहित्य। धार्मिक साहित्य है, इसमें जो दो भाग किए गए हैं ब्राह्मण साहित्य और ब्राह्मणेतर साहित्य। तो ब्राह्मण साहित्य है, इसके बारे में सबसे पहले हम पढ़ते हैं। तो ब्राह्मण साहित्य है ये धर्म से संबंधित था, ठीक है। और इसमें कौन कौन से स्रोत थे? जैसे वेद है, ब्राह्मण ग्रंथ हैं, आरण्यक है, उपनिषद हैं, वेदांग हैं, सूत्र महाकाव्य है, स्मृति ग्रंथ हैं और पुराण हैं। ठीक है, इनके बारे में हम थोड़ा थोड़ा पढ़ेंगे। और वेद, ब्राह्मण ग्रंथ, आरण्यक, उपनिषद, वेदांग, स्मृति ग्रंथ, पुराण आदि के बारे में हम अलग से भी वीडियो बनाएंगे, वहाँ पे आप पढ़िएगा।
अब देखिए, सबसे पहले है वेद। तो ब्राह्मण साहित्य में सर्वाधिक जो प्राचीन ग्रंथ है वह है ऋग्वेद है। ऋग्वेद के द्वारा प्राचीन आर्यों के धार्मिक, सामाजिक, आर्थिक, राजनीतिक जीवन का परिचय मिलता है। और सबसे बाद का जो वेद है वो है अथर्ववेद। ठीक है, अब देखिएगा वेदों की संख्या 4 है। कौन कौन से हैं? ऋग्वेद, यजुर्वेद, सामवेद और अथर्ववेद। ठीक है, इनके बारे में हम अलग से डिटेल से अलग वीडियो में पढ़ेंगे। यहाँ पर इतना ही, मैं यहाँ पर आपको संक्षिप्त रूप में परिचय दे रही हूँ और आगे डिटेल से हम पढ़ेंगे। अब देखिएगा, जो चारों वेद हैं, चारों वेदों के सामूहिक रूप को ही क्या कहते हैं? संहिता कहते हैं। तो कई बार क्वेश्चन पूछा जाता है कि संहिता किसे कहा जाता है। तो चार वेद हैं, कौन कौन से? ऋग्वेद, यजुर्वेद, सामवेद और अथर्ववेद। इनके सामूहिक रूप को क्या कहा जाता है? संहिता कहा जाता है। फिर आपके आते हैं ब्राह्मण ग्रंथ। ब्राह्मण ग्रंथ के बारे में भी हम आगे आपको और भी डिटेल से बताएंगे। यहाँ पे देखिएगा, ब्राह्मण ग्रंथ यज्ञों तथा कर्मकांडों के विधान है और इनकी क्रियाओं को समझने के लिए ब्राह्मण ग्रंथ है वो आवश्यक होते हैं। तो ब्राह्मण ग्रंथ है वह यज्ञ है, कर्मकांड है, इनके विधान है, इनकी क्रियाएं हैं, इन सबको समझने के लिए आवश्यक है। ब्राह्मण ग्रंथों की जो भाषा है वो वैदिक संस्कृत है। ब्रह्म शब्द का शाब्दिक अर्थ है यज्ञ, अर्थात यज्ञ के विषयों का अच्छी तरह से प्रतिपादन करने वाले ग्रंथ। ये ग्रंथ गद्य में लिखे गए हैं। इनमें उत्तरकालीन समाज एवं संस्कृति के संबंध का ज्ञान मिलता है। इनमें यज्ञों के आनुष्ठानिक महत्व का उल्लेख है। सभी ब्राह्मणों में मोक्ष प्राप्ति के लिए यज्ञ पर बल दिया गया है। यह कर्मकांडीय ग्रंथ है और प्रत्येक वेद के अपने अपने ब्राह्मण होते हैं। अब देखिएगा, आगे के वीडियो में हमने आपको बताया है ब्राह्मण ग्रंथ, तो वो आप अच्छे से देखिएगा। इनमें से भी कई बार कई परीक्षाओं में प्रश्न पूछे जाते हैं कि कौन से वेद का कौन सा ब्राह्मण ग्रंथ है। ठीक है, अब आपका अगला आता है आरण्यक साहित्य। आरण्यक हिंदू धर्म के सर्वोच्च धर्म ग्रंथ है। सायण के अनुसार इनका नामकरण का कारण यह है कि इनकी रचना एकांत अर्थात अरण्य यानी जंगलों में हुई और इनका अध्ययन भी एकांत में किया गया है, अतः इनका नाम आरण्यक पड़ा। ठीक है, अब यहाँ पर हम आरण्यकों की विशेषताओं के बारे में देखेंगे। कई बार क्वेश्चन पूछा भी जाता है आरण्यकों के बारे में, तो देखिएगा यहाँ पर आरण्यक ब्राह्मण ग्रंथों के अंतिम भाग हैं। इनमें मंत्रों की रहस्यात्मक शक्ति और जादुई प्रभाव का उल्लेख है। आरण्यकों में तपस्या पर बल दिया गया है। इनमें ज्ञान और चिंतन को प्रधानता दी गई है। आरण्यकों में यज्ञ अनुष्ठान पद्धति, याज्ञिक मंत्र, पदार्थ तथा फल आदि में आध्यात्मिकता का संकेत दिया गया है। अतः हम कह सकते हैं कि वही आरण्यक है जो मनुष्य को आध्यात्मिक बोध की ओर झुकाकर सांसारिक बंधनों से ऊपर उठाते हैं। ठीक है, अब हम पढ़ेंगे उपनिषद। तो विद्वानों ने उपनिषद शब्द की व्युत्पत्ति उप प्लस नि प्लस शद के रूप में मानी है। अर्थात इसका अर्थ क्या है, उपनिषद का अर्थ क्या है कि जो ज्ञान व्यवधान रहित होकर निकट आए, जो ज्ञान व्यवधान रहित यानी किसी बाधा रहित होकर निकट आए, जो ज्ञान विशिष्ट तथा संपूर्ण हो तथा जो ज्ञान सच्चा हो, वह निश्चित ही क्या है, उपनिषद कहलाता है। अर्थात वह ज्ञान जो गुरु के समीप बैठकर प्राप्त किया गया हो। उपनिषदों की भाषा क्या है, संस्कृत है। और जो उपनिषद है वो गद्य पद्य दोनों में है। इनको वेदांत भी कहा गया है। ठीक है, और वेदांत क्यों कहा गया है, क्योंकि ये वेदों के अंतिम भाग हैं। उपनिषदों में आत्मा तथा अनात्मा के तत्वों का निरूपण किया गया है, जो वेद के मौलिक रहस्यों का प्रतिपादन करता है। इनमें ज्ञान से संबंधित समस्याओं पर विचार किया गया है। उपनिषद भारत के अनेक दार्शनिक, जिन्हें ऋषि कहा जाता है, के अनेक वर्षों के गंभीर चिंतन मनन का परिणाम है। तो यहाँ पर हमने पढ़ा है उपनिषद के बारे में। आगे हम उपनिषदों के बारे में और भी डिटेल से जानेंगे। अब आते हैं वेदांग। तो वैदिक साहित्य अत्यंत विशाल और कठिन था और इसे समझ सकना भी सामान्य बुद्धि के परे था। अतः आगे चलकर वेद के अर्थ को सरलता से समझने तथा वैदिक कर्मकांडों के प्रतिपादन में सहायता देने के निमित्त एक नवीन साहित्य की रचना हुई और इस साहित्य को क्या नाम दिया गया, वेदांग। ठीक है, तो वेदांत कौन थे, उपनिषद। वेदांग क्या है, वेदांग हैं जो हमें वेद साहित्य को, वैदिक साहित्य को जानने में सहायता प्रदान करते हैं। वो कौन क्या है? वेदांग है। वेदांग कितने थे? 6 थे। वेदांगों की संख्या 6 है, जिनका ज्ञान वेद के यथार्थ ज्ञान के लिए अति आवश्यक है। ठीक है ना। वेदों के यदि ज्ञान को आप अच्छे से जानना चाहते हो, यथार्थ ज्ञान को प्राप्त करना चाहते हो, तो वेदांगों की आवश्यकता है। ये वेदांग कौन कौन से देखेगा? शिक्षा, कल्प, व्याकरण, निरुक्त, छंद और ज्योतिष। अब देखिएगा स्मृति साहित्य। स्मृति साहित्य में क्या है? धर्मसूत्र साहित्य से कालांतर में स्मृति साहित्य का विकास हुआ। स्मृतियों का निर्माण हिंदू धर्म के चरम विकास को सूचित करता है। ये प्राचीन भारतीय सभ्यता पर विशद प्रकाश डालती हैं। स्मृतियों को धर्मशास्त्र की संज्ञा प्रदान की जाती है। भारतीय इतिहास में ईसा पूर्व द्वितीय शताब्दी से लेकर मध्यकाल तक विभिन्न स्मृति ग्रंथों का प्रणयन हुआ। इनकी संख्या विभिन्न ग्रंथों में अलग अलग मिलती है। पद्म पुराण में इनकी संख्या 36, वृद्ध गौतम में 56 तथा वीर मित्रोदय में 57 दी गई है। कुछ प्रमुख जो स्मृतियां वो इस प्रकार से हैं जिनका जिक्र इतिहास में बार बार किया गया है, वो है मनुस्मृति, याज्ञवल्क्य स्मृति, विष्णु स्मृति, कात्यायन स्मृति, बृहस्पति स्मृति, पाराशर स्मृति, गौतम स्मृति, वशिष्ठ स्मृति, नारद स्मृति और देवल स्मृति। इनके अलावा भी कई स्मृतियां हैं जिनका उल्लेख इतिहास में किया गया है। अब अगला आता है आपका पुराण। तो पुराण का शाब्दिक अर्थ प्राचीन आख्यान होता है। प्रारंभ में इस शब्द का प्रयोग इसी अर्थ में मिलता है। अथर्ववेद में चारों वेदों के बाद पुराण का उल्लेख हुआ है, जो किसी प्राचीन कथा का नहीं अपितु ग्रंथ का बोधक है। उपनिषदों तथा सूत्रों में भी पुराण शब्द का उल्लेख ग्रंथ के रूप में ही है। महाभारत के अध्ययन से पता चलता है कि इसके वर्तमान स्वरूप प्राप्त करने के पूर्व ही पुराण ग्रंथ अस्तित्व में आ चुके थे। महाभारत के वक्ता लोमहर्षण के पुत्र उग्रश्रवा पुराणों के ज्ञाता थे। हरिवंश तथा वायु पुराण के अनेक अंश परस्पर मिलते हैं। और जो मुख्य पुराण है इनकी संख्या 18 है। कई बार पूछा जाता है परीक्षा में कि पुराण कितने हैं, पुराणों की संख्या कितनी है, वो 18।
वो कौन कौन से हैं? मत्स्य, मार्कंडेय, भविष्य, भागवत, ब्रह्मांड, ब्रह्मवैवर्त, ब्रह्मवामन, वाराह, विष्णु, वायु, अग्नि, नारद, पद्म, लिंग, गरुड़, कूर्म और स्कंद। इन्हें महापुराण कहा जाता है। इनके अलावा 18 उपपुराण भी हैं। वो कौन से हैं? सनत कुमार, नरसिंह, स्कांद, शिवधर्म, आश्चर्य, नारदीय, कापिल, वामन, ओसनस, ब्रह्मांड, वारुण, कालिका, माहेश्वर, सांब और पाराशर, मानीच और भार्गव। ठीक है, तो यहाँ पर हमने पुराणों के बारे में देखा। इतनी देर हम पढ़ रहे थे ब्राह्मण साहित्य, अब आता है ब्राह्मणेतर साहित्य। तो जो प्राचीन भारतीय इतिहास के स्रोत हैं उसमें पहला पॉइंट था ब्राह्मण साहित्य। जो आपका धार्मिक साहित्य है उसमें था ब्राह्मण साहित्य। और अब उसका ही दूसरा पॉइंट आता है धार्मिक साहित्य का ही ब्राह्मणेतर साहित्य। ठीक है ना। तो ब्राह्मणेतर ग्रंथों में बौद्ध तथा जैन साहित्य का उल्लेख किया जा सकता है। जैसे बौद्ध साहित्य है, इसमें जातक है। अब हम मतलब सबसे पहले ब्राह्मणेतर साहित्य में बौद्ध साहित्य के बारे में पढ़ रहे हैं, तो बौद्ध साहित्य में कौन कौन से चीज़ें आती है वो देखिएगा। जातक, पिटक और निकाय। ठीक है, तो जातक क्या होता है? जो जातक ग्रंथ है उसमें भगवान बुद्ध के पूर्व जन्म की काल्पनिक कथाएं हैं। काल्पनिक होने पर भी ये अपने समय और उससे पूर्व के समाज का चित्र हमारे समक्ष प्रस्तुत करती हैं। और इसके अलावा जो जातक है वह गद्य पद्य दोनों शैलियों में लिखा गया है। अगला आता है पिटक। तो पिटक देखिए, जो तीन पिटक थे, सुत पिटक, विनय पिटक और अभिधम्म पिटक, इन्हें त्रिपिटकों के नाम से भी जाना गया है। और जो सुत पिटक है, विनय पिटक है, ये जो बौद्ध धर्म की चार संगीतियाँ हुई थी उसमें जो प्रथम जो संगीति है उसमें सुत पिटक और विनय पिटक को जोड़ा गया, और जो आपकी तृतीय बौद्ध संगीति है उसमें अभिधम्म पिटक को जोड़ा गया। इनके बारे में भी हम पहले पढ़ चुके हैं। जो बौद्ध संगीति हमने पढ़ी थी उसमें आप देखिएगा, आपको वहाँ पे ये अच्छे से मिलेगा डिटेल से। और गौतम बुद्ध के गया में निर्वाण प्राप्त करने के बाद त्रिपिटकों की रचना की गई। सूत पिटक में महात्मा बुद्ध के उपदेश संकलित किए गए हैं। विनय पिटक में बुद्ध के नियमों का उल्लेख है और अभिधम्म पिटक में बौद्ध दर्शन का विवेचन है। तो कई बार त्रिपिटकों के बारे में पूछा जाता है परीक्षा में, तो इनको अच्छे से डिटेल से पढ़िएगा।
अब देखिएगा कि भाई कई बौद्ध लेखक ऐसे हैं जिन्होंने अपनी महत्वपूर्ण रचनाएं की हैं, उनके बारे में आपको यहाँ पे बताऊंगी। तो कई महत्वपूर्ण लेखक तथा उनकी लिखी गई रचनाएं जो बौद्ध धर्म से संबंधित है वो ऐसे हैं। अश्वघोष, अश्वघोष की जो रचनाएं वो है बुद्धचरित, सौंदरानंद, सारिपुत्र प्रकरण। और थोड़ा सा मैं बता देती हूँ कि जो अश्वघोष है यह है महत्वपूर्ण है परीक्षा के तौर से, तो कभी कभी पूछ लेते हैं किसके काल, किसका दरबारी था और किसका समकालीन था अश्वघोष। तो अश्वघोष है ये कनिष्क के दरबारी थे और सातवाहन शासक यज्ञश्री सातकर्णी के समकालीन थे। ठीक है, अब अगले आते हैं नागार्जुन। तो नागार्जुन ने इनको भारत का आइंस्टीन कहा गया है। ठीक है, नागार्जुन को भारत का आइंस्टीन कहा गया है। इनके ग्रंथ हैं माध्यमिक कारिका और प्रज्ञा पारमिता। उसके बाद आता है असंग। असंग है ये जो जैन धर्म की दो शाखाएं थी, हीनयान और महायान, उनमें से महायान शाखा से संबंधित हैं और इनके जो ग्रंथ है वो है सूत्रालंकार और लंकावतार सूत्र। फिर आते हैं वसुबंधु। वसुबंधु हैं, इनके ग्रंथ है प्रमाण समुच्चय और आलम्बन परीक्षा। इसके बाद है चंद्रगोमित। चंद्रगोमित है, इनके ग्रंथ का नाम है शिक्षा समुच्चय। उसके बाद आते हैं आपके धर्म कीर्ति। तो धर्म कीर्ति हैं ये 7वीं शताब्दी के लेखक हुए हैं। धर्म कीर्ति नामक जो लेखक, बौद्ध लेखक हैं, ये महायान शाखा से संबंधित थे और इन्हें भारत का कांट कहा गया है। ठीक है, तो भारत का आइंस्टीन किसे कहा गया? नागार्जुन को। और भारत का कांट किसे कहा गया है? धर्म कीर्ति को। ये आपको यहाँ पे याद रखना है। अगला आता है दिव्यावदान। तो दिव्यावदान है यह ग्रंथ बौद्ध कथाओं का संग्रह है। इस ग्रंथ की आदि कथाएं विनय पिटक से तथा आदि कथाएं सूत्रालंकार से ली गई हैं। ठीक है ना। और जो दिव्यावदान है यह ग्रंथ, दिव्यावदान जो ग्रंथ है यह है हीनयान और महायान दोनों शाखाओं से संबंधित है। अगला आता है आपका ललित विस्तार। तो ललित विस्तार है यह ग्रंथ महायान शाखा से संबंधित है। इसमें महात्मा बुद्ध की लीलाओं का वर्णन किया गया है। इसकी रचना किसी एक व्यक्ति ने नहीं की बल्कि कई व्यक्तियों ने मिलकर की थी। तो ये जो भी टॉपिक है हमारा ये इम्पोर्टेंट है, तो आपको अच्छे से इसको पढ़ना है, समझना है।
अब देखिएगा, बौद्ध साहित्य के बाद अगला आता है ब्राह्मणेतर साहित्य में जैन साहित्य। तो जैन साहित्य बहुत विशाल है। यह साहित्य संस्कृत, प्राकृत और अपभ्रंश भाषाओं में लिखा गया है। भगवान महावीर स्वामी की प्रवृत्तियों का केंद्र मगध रहा है, इसलिए उन्होंने यहाँ की लोक भाषा अर्धमागधी में अपना उपदेश दिया, जो उपलब्ध जैन आगमों में सुरक्षित है। यदि आप लोगों को भगवान महावीर स्वामी के बारे में पढ़ना हो तो आप पहले वाले वीडियो को देख सकते हैं, वहाँ पे पढ़ सकते हैं भगवान महावीर स्वामी के बारे में, जैन धर्म के बारे में। ठीक है, जैन साहित्य को आगम या सिद्धांत भी कहा गया है। इस साहित्य के अंतर्गत 12 अंग, 12 उपांग, 10 प्रकीर्ण, 6 छेद सूत्र, 4 मूल सूत्र, अनुयोग सूत्र तथा नंदी सूत्र की गणना भी की जाती है। इनकी रचना ईसा पूर्व चौथी शताब्दी से लेकर छठी शताब्दी ईस्वी तक के काल में हुई थी। इनका स्वरूप महावीर स्वामी की मृत्यु के बाद विभिन्न संगीतियों में निर्धारित किया गया और इसके बारे में हम आगे पढ़ेंगे जैन साहित्य के बारे में डिटेल से। अब अगला आपका आता है लौकिक साहित्य। तो लौकिक साहित्य के अंतर्गत प्रमुख ऐतिहासिक स्रोत कौटिल्य कृत अर्थशास्र है। इसे भारत का प्रथम राजनीतिक ग्रंथ भी स्वीकार किया गया है। यह मौर्य युगीन इतिहास जानने का प्रमुख स्रोत है। विशाखादत्त द्वारा रचित मुद्राराक्षस, सोमदेव कृत कथा सरित सागर, क्षेमेंद्र कृत वृहत्कथामंजरी मौर्यकालीन घटनाओं की जानकारी के महत्वपूर्ण स्रोत हैं। दक्षिण भारत का प्रारंभिक इतिहास संगम साहित्य से ज्ञात होता है। पतंजलि कृत महाभाष्य और कालिदास कृत मालविकाग्निमित्रम शुंगकालीन इतिहास के स्रोत हैं। शूद्रक का मृच्छकटिकम तत्कालीन समाज का चित्रण है। रामायण महाभारत भी लौकिक साहित्य के अंतर्गत ही आते हैं। कल्हणकृत राजतरंगिणी में ऐतिहासिक घटनाओं को क्रमबद्ध ढंग से प्रस्तुत किया गया है। राजशेखर कृत प्रबंध कोश हमें गुजरात के चालुक्यों के इतिहास की जानकारी प्रदान करता है। गार्गी संहिता से भारत पर हुए यवन आक्रमण की जानकारी मिलती है। और अब देखिए, इनके अलावा लौकिक साहित्य में आती हैं ऐतिहासिक जीवनियाँ। तो ऐतिहासिक जीवनियों में प्रमुख हैं अश्वघोष कृत बुद्धचरित, बाण भट्ट कृत हर्षचरित, वाकपति का गोडवहो, विलहण कृत विक्रमांक देवचरित, पद्मगुप्त कृत नवसाहसांग चरित, हेमचंद्र कृत कुमारपाल चरित और जयानक कृत पृथ्वीराज विजय इतिहास जानने के महत्वपूर्ण स्रोत हैं। तो यह आपका यहाँ पर हुआ प्राचीन भारतीय इतिहास की जानकारी के साहित्यिक स्रोत।
जिसमें धार्मिक और लौकिक साहित्य हमने आपको पढ़ाए यहाँ पे। अगले वीडियो में हम आपको प्राचीन भारतीय इतिहास की जानकारी से संबंधित जो पुरातात्विक स्रोत हैं, जो विदेशी यात्रियों का विवरण है, उन सब के बारे में बताएंगे। तो आप हमारे YouTube channel India old age को सब्सक्राइब करें और हमारा जो व्हाट्सएप पे बना जो ब्रॉडकास्ट चैनल है उससे जुड़ें, ताकि आपको नए नए वीडियोस वहाँ से प्राप्त हो सके। धन्यवाद।